Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं डॉक्टर नम्रता। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी से पुरुषों की एक बहुत ही कॉमन समस्या hydrocele के बारे में बात करूंगी। hydrocele को ठीक करने के लिए homeopathic medicine के बारे में। जनरली क्या होता है कि जिन लोगों को hydrocele की परेशानी रहती है, डॉक्टर उनको सर्जरी सजेस्ट करते हैं, लेकिन होम्योपैथी में बहुत सारी मेडिसिन हैं जिसका एक्शन जो हमारे टेस्टिस से बहुत अच्छे से वर्क करती है और hydrocele की समस्या को बिना सर्जरी के ही, बिना ऑपरेशन के ही, दवाइयों से ही सही कर देती है। तो इस वीडियो में आप सभी से मैं बात करूंगी कुछ ऐसी खास homeopathic medicine के बारे में जो कि hydrocele को बिना ऑपरेशन के ही ठीक कर देती हैं। साथ ही साथ मैं ये भी डिस्कस करूंगी कि hydrocele क्या होता है, ये क्यों हो जाता है, इसके पीछे क्या क्या कारण होते हैं, इसके लक्षण कैसे होते हैं, इसको कैसे हम प्रिवेंट कर सकते हैं और कौन सी वो homeopathic medicine है जिसको जिसको आप प्रयोग करके अपने hydrocele की समस्या को बिना ऑपरेशन के ही ठीक कर सकते हैं। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखें। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि hydrocele क्या होता है। तो hydrocele एक पुरुषों की समस्या होती है कि पुरुषों का जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है, जिसको हम टेस्टिस बोलते हैं, तो टेस्टिस की जो आउटर आउटर कवरिंग होती है जिसके अंदर टेस्टिस पैक्ड होते हैं, जिसको हम स्क्रोटम बोलते हैं, तो स्क्रोटम में जब स्वेलिंग हो जाती है, उसमें पानी भर जाता है, तो ऐसी कंडीशन को हम hydrocele बोलते हैं। तो नॉर्मली क्या होता है, जो पुरुष होते हैं उनमें टेस्टिस पाया जाता है, दो टेस्टिस होते हैं, एक राइट टेस्टिस होता है, लेफ्ट टेस्टिस होता है। और टेस्टिस जिस बैग के अंदर प्रोटेक्टेड होते हैं उसको हम स्क्रोटम बोलते हैं। तो स्क्रोटम और टेस्टिस के बीच में पानी भर जाता है, उसकी लेयर में पानी भर जाता है, तो इसकी वजह से स्वेलिंग हो जाती है, सूजन हो जाती है। इसी कंडीशन को हम hydrocele बोलते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा कॉमन होती है और ख़ासतौर से छोटे बच्चों में, मेल चाइल्ड में ज़्यादा देखने को मिलती है, जिनकी उम्र एक वर्ष से कम की होती है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान ही कुछ ही ऐसे चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से ये कंडीशन होती है। लेकिन जैसे ही बच्चा बड़ा होता है, एक साल के ऊपर जाता है, ये सिम्टम्स डिसअपियर होने लग जाते हैं। इसके इसके साथ ही साथ ओल्डर पीपल्स में भी ज़्यादा देखने को मिलती है और एडल्ट्स मेल्स में भी ज़्यादा देखने को मिलती है और बहुत ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम होती है जिसके लिए डॉक्टर अक्सर सर्जरी सजेस्ट करते हैं। लेकिन अगर आप homeopathic medicine का सेवन करते हैं तो ऐसे में ये केस जो आपका होगा बिना सर्जरी के ही, सिर्फ दवाइयों से ही पूरी तरीके से जड़ से ठीक हो जाता है। इसके लिए बहुत ज़्यादा घबराने की आपको ज़रूरत नहीं है। होम्योपैथिक दवाइयों का सेवन करिए, धीरे धीरे करके आपकी ये जो कंडीशन है पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी और आपको ऑपरेशन कराने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। अब बात कर लेते हैं कि hydrocele होने के पीछे क्या क्या कारण होते हैं। यूजुअली जो hydrocele होता है वो कंजेनाइटल होता है, यानी कि सिंस बर्थ देखा गया है। जो मेल चाइल्ड होते हैं, जो मेल इन्फेंट्स होते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है कि बर्थ के बाद ही उनको hydrocele की समस्या होने लग जाती है।
उसके पीछे रीज़न ये होता है कि प्रेगनेंसी के टाइम पर ही कुछ एनॉमलीज चेंजेस हो जाते हैं रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में, जिसकी वजह से जो टेस्टिस होता है वो ठीक से डिसेंट नहीं कर पाता है स्क्रोटम में, तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो जाती है, जो कि बर्थ के बाद, जन्म के बाद जब बच्चा एक साल के ऊपर का जात होता है तो ये जो लक्षण होता है, ये जो बीमारी होती है डिसअपियर कर जाती है। दूसरा होता है कि कभी प्राइवेट पार्ट में आपको चोट लग गई हो, इंजरी हो गई हो, टेस्टिस में स्वेलिंग हो गई है, उसकी वजह से ये hydrocele की समस्या देखने को मिलती है। इसके साथ ही साथ स्क्रोटम में जब इन्फेक्शन हो जाता है, उसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, तो उसकी वजह से भी ये टेस्टिस की hydrocele की समस्या देखने को मिलती है। तो ये कुछ मेन कारण थे जिसकी वजह से hydrocele हो जाता है। इसके लक्षणों के बारे में बात कर लेते हैं। यूजुअली क्या होता है कि टेस्टिस में बहुत भारीपन सा महसूस होता है, बहुत स्वेलिंग सी रहती है। ये जो स्वेलिंग होती है सुबह के टाइम आप जब सो के उठेंगे तो कम रहती है, लेकिन जैसे जैसे शाम होती है ये स्वेलिंग बढ़ जाती है। उसका सीधा सा रीज़न यही होता है कि जब हम शाम को, शाम होते होते तक हम खड़े रहते हैं, आ, कुछ ना कुछ काम करते हैं, तो उसकी वजह से जो फ्लूइड रिटेंशन होता है वो बढ़ जाता है। तो स्वेलिंग शाम के समय ज़्यादा होती है, सुबह के टाइम आपको कम देखने को मिलेगी। इसके साथ ही साथ स्वेलिंग के साथ पेन होता है, बेयरिंग डाउन पेन होता है, ऐसा लगता है कि नीचे की तरफ कुछ खिंच रहा हो, खिंचाव तनाव सा लगता है, डिस्कम्फर्ट सा महसूस होता है, हल्का फुल्का दर्द भी होता है। इसके साथ साथ कुछ एसोसिएटेड सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि यूरिन करने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, फ्रिक्वेंट यूरिनेशन होता है, ये बार बार आपको पेशाब लगेगी, पेशाब की इच्छा आपको होगी, आप यूरिन करने जाएंगे तो आपको यूरिन ड्रॉप ड्रॉप पे पास होती है। कभी कभार यूरिन में जलन देखने को मिल सकते हैं, यूरिन पास करते समय दर्द भी देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ सिम्टम्स थे जो hydrocele में देखने को मिलते हैं। तो अब बात कर लेते हैं homeopathic medicine के बारे में। तो आज मैं सभी से एक विजल ब्रांड की बहुत ही पेटेंट मेडिसिन ड्रॉप के बारे में बात करूंगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, बहुत ही अच्छे इसके रिजल्ट देखे गए हैं। तो उस मेडिसिन का नाम रहेगा विजल कंपनी की WL 53 drop, जो कि hydrocele के लिए इंडिकेटेड होती है और बहुत ही रामबाण और इफेक्टिव मेडिसिन होती है। इसके कंपोजिशन की अगर बात करें तो इसमें एपिस मेलिफिका ऐड करी गई है, इसमें ग्रेफाइटिस ऐड करी गई है, साथ ही साथ इसमें आयोडम ऐड करी गई है और इसमें बेलाडोना ऐड करी गई है, जो कि one of the best combination होता है जो hydrocele की समस्या को ठीक करता है। अब वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें जो मेडिसिन ऐड करी गई वो है एपिस मेलिफिका। तो एपिस मेलिफिका एडिमा की बहुत अच्छी मेडिसिन होती है। यहीं कहीं भी अगर आपकी बॉडी में स्वेलिंग हो गई है, रिटेंशन हो गया है, फ्लूइड रिटेंशन हो गया है, वहाँ पे ये एपिस मेलिफिका काम करती है। तो hydrocele भी एक फ्लूइड रिटेंशन जैसी कंडीशन होती है, एडिमा टाइप की कंडीशन होती है, इसको ये ठीक करती है। इसके साथ ही साथ अगर आपको स्टिचिंग पेन है, चुभने वाला दर्द आपको महसूस होता है, तो इस तरीके की कंडीशन में एपिस मेलिफिका प्रिस्क्राइब करते हैं। उसके बाद इसमें जो सेकंड मेडिसिन है वो आयोडम है। तो आयोडम टेस्टिकुलर हाइपरट्रॉफी की, टेस्टिकल्स पे इसका एक्शन बहुत अच्छे से होता है, तो टेस्टिकुलर हाइड्रो हाइड्रोट्रॉफी की बहुत अच्छी मेडिसिन होती है। स्क्रोटम में स्वेलिंग हो गई, उसकी बहुत अच्छी मेडिसिन होती है।
इसके बाद इसमें सल्फर ऐड करी गई। जो सल्फर होती है, अगर आपको इचिंग हो रही है, आपके टेस्टिस में स्वेलिंग हो गई है, स्क्रोटम में स्वेलिंग हो गई है, उसे पानी भरा हुआ है, उसकी वजह से अगर आपको खुजली हो रही है, आपको बहुत ज़्यादा इचिंग होती है, तो सल्फर भी ये कंडीशन को ठीक करती है। उसके बाद इसमें जो नेक्स्ट मेडिसिन ऐड करी गई है वो ग्रेफाइटिस। तो ग्रेफाइटिस वैसी कंडीशन में ऐड करती है जहाँ पर स्वेलिंग, हार्ड स्वेलिंग हो, तो उस पर ग्रेफाइटिस मेडिसिन दी जाती है। ऑल ओवर ये जो कॉम्बिनेशन है बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है, hydrocele की कंडीशन को ठीक करने के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है। अब बात कर लेते हैं इसके डोजेस के बारे में, इसको लेना कैसे है। तो आपको एक चौथाई कप पानी लेना है, उसमें पंद्रह से बीस बूंद आपको W L fifty three drop की डालनी है। दिन में तीन से चार बार आपको प्रयोग करना है। आधा घंटे खाना खाने के आधे घंटे पहले आपको लेना है और इस मेडिसिन को आप कम से कम दो से तीन महीने तक ले सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर आपकी कंडीशन वर्स नहीं है तो आप इस मेडिसिन का सेवन कर सकते हैं। आपको किसी होम्योपैथिक डॉक्टर से कंसल्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसके साथ ही साथ अगर आप सर्जरी अवॉइड करना चाहते हैं और आप आपको कंडीशन वर्स नहीं है, नॉर्मल सिम्टम्स आपके अंदर हैं, तो ऐसे में अपनी homeopathic medicine को आप ज़रूर लें, आपको बहुत अच्छे इसके रिजल्ट मिलेंगे। विदाउट ऑपरेशन आपकी ये hydrocele की जो परेशानी है पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी, क्योंकि इसमें जो मेडिसिन ऐड की गई हैं वो फ्लूइड रिटेंशन को ख़त्म करती हैं, स्वेलिंग को, इन्फ्लेमेशन को ख़त्म करती हैं। तो इस मेडिसिन को डेफिनेटली आप ट्राई करिए, आपको बहुत ही अच्छे इसके रिजल्ट मिलेंगे। इसके साथ ही साथ आपको कुछ प्रिकॉशन को भी फॉलो करना है, जैसे कि आपको विगरस एक्सरसाइज नहीं करनी है, भारी सामान आपको नहीं उठाना है, आपको रेस्ट करना है, आपको अल्कोहल और स्मोकिंग को अवॉइड करना है, क्योंकि अल्कोहल और स्मोकिंग करने की वजह से भी हमारी hydrocele की जो समस्या होती है वो एग्रवेट करती है। तो इन सारी बातों का आप ध्यान रखिए, साथ में इस homeopathic medicine को लीजिए तो डेफिनेटली आपको बहुत ही अच्छे इसके रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही साथ मेरी playlist में वैरिकोसील के बारे में मैंने बहुत सारे वीडियो अपलोड किए हैं, तो प्रोस्टेट एनलार्जमेंट के बारे में मैंने वीडियो अपलोड किए हैं। इसके साथ ही साथ टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स को हम कैसे नेचुरली बढ़ा सकते हैं, तो इस पर भी मैंने अपने वीडियो ऐड किए हैं, अपलोड किए हैं, तो आप उस वीडियो को भी एक बार ज़रूर चेक कर सकते हैं अगर आपको इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम रहती है। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन जो दिया है उसको भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। So friends, thanks for watching, see you in the next video.